नमस्कार दोस्तों, आपका आपके अपने चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आज के यानी कि 17 दिसंबर के कुछ एक महत्वपूर्ण एजुकेशनल और एम्प्लॉयमेंट अपडेट्स के बारे में, जिसमें जो है वो आपके मेन अपडेट रहेंगे। H P U G first year का जो अभी ख़राब रिजल्ट आया है उस पर कुछ एक बड़े अपडेट आए हुए हैं, उनके बारे में बात करेंगे। इसी के साथ H P U G first year का जो रिवैल्यूएशन का रिजल्ट है वो कब तक आएगा उसके संदर्भ में जो है वो बात करेंगे। इसी के साथ जो अभी एच पी यू की जाँच कमेटी ने थर्ड Rechecking करवाई पेपर्स की, तो उसमें जो है वो कितने स्टूडेंट्स यहाँ पे पास हुए, उनका रिजल्ट किस दिन आएगा, तो इन सभी अपडेट्स के बारे में जो है वो बात करेंगे। इसी के साथ जो है वो एच पी यू से संबंधित कुछ एक नोटिफिकेशंस हैं उनके बारे में बात करेंगे। इसी के साथ H P T U B pharmacy spot round counselling से संबंधित कुछ एक अपडेट आए हैं उनके बारे में बात करेंगे। इसी के साथ Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur से कुछ एक अपडेट रहेंगे। साथ में ही जो है वो H P U U G special chance वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनसे संबंधित यहाँ पे एक महत्वपूर्ण अपडेट है। तो आज की वीडियो में जो है वो हम लोग इन सभी अपडेट्स के बारे में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पे बात करें हिमाचल प्रदेश टेक्निकल यूनिवर्सिटी हमीरपुर की, तो Himachal Pradesh technical university Hamirpur B pharmacy के लिए आप जो है वो स्पॉट राउंड काउंसलिंग करवाएगी और ये जो काउंसलिंग है यहाँ पे 19 दिसंबर को करवाई जाएगी। और ये काउंसलिंग जो गवर्नमेंट कॉलेजेस में चली हुई है, तो जिन यहाँ पे दो तीन गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं जिनमें जो है वो खाली सीटें अब रह गई हैं, तो इन खाली सीटों को भरने के लिए यहाँ पे उन्नीस दिसंबर को स्पॉट राउंड काउंसलिंग जो है वो हिमाचल प्रदेश टेक्निकल यूनिवर्सिटी करवाएगी। और ये जो बी फार्मेसी में डायरेक्ट एंट्री के थ्रू जो है वो इन सीट्स को भरने के लिए काउंसलिंग जो है वो चली हुई। तो HPTU की B pharmacy spot round counselling के नोट ऑफिशियल नोटिफिकेशन की बात करें तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि ये जो काउंसलिंग है वो 19 दिसंबर 2022 को सुबह 11 बजे जो है वो करवाई जाएगी। तो इसके लिए जो गवर्नमेंट कॉलेजेस में कौन कौन सी सीटें खाली रह गई तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि गवर्नमेंट कॉलेज फार्मेसी जो रोहड़ू है वहाँ पे जो जनरल कैटेगरी के अंडर है वहाँ पे एक सीट खाली चली हुई है और जो है वो total number of vacant seats under E W S category, तो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के अंडर यहाँ पे दो सीटें खाली चली हुई हैं, तो टोटल तीन सीट्स यहाँ पे खाली रह गई हैं government college of pharmacy Rohru में। इसी के साथ गवर्नमेंट फार्मेसी कॉलेज जो कांगड़ा है नगरोटा बगवा में, वहाँ पे जो जनरल की दो सीटें खाली चल रही हैं। और इसी के साथ टी एफ डब्ल्यू स्कीम के अंडर जो भी यहाँ पे एडमिशनें होनी है उनकी तीन सीटें जो है वो खाली चली हुई हैं। इसी के साथ H P T U off campus government pharmacy college Seraj में जो है वो जनरल की पाँच सीटें खाली रह गई हैं। इसी के साथ जो ई डब्ल्यू एस है उसकी चार सीटें खाली चली है और टी एफ डब्ल्यू स्कीम के अंडर यहाँ पे तीन सीटें जो है वो खाली चली हुई हैं। तो ये जो काउंसलिंग है यहाँ पे जो भी जितने भी कॉलेजेस है वो अपने थ्रू ही करवाएंगे और यहाँ पे नॉन रिफंडेबल फीस होगी यूनिवर्सिटी की तीन हज़ार रुपये जो आप लोगों को पे करनी होगी। अगर आप लोगों का यहाँ पे सीट अलो हो जाती है तो आपको यहाँ सीट यहाँ पे तीन हज़ार रुपये की फ़ीस जो है वो पे करनी होगी। और इसी के लिए काउंसलिंग के लिए जो फीस रहेगी वो यहाँ पे पंद्रह सौ पचास रुपये जो है वो यहाँ पे फीस रहेगी।
तो ये जो काउंसलिंग है, जैसे जिन ये जो आप मैंने अभी आपको तीन कॉलेजेस बताए, तो इन कॉलेजेस में जाके ही होगी, यानी कि आपको HPTU कैंपस नहीं जाना पड़ेगा, आपको इन सभी कॉलेजेस में जाना पड़ेगा जहाँ पे सीटें खाली रह गई, जिसमें आपका रोहड़ू का कॉलेज है, कांगड़ा का है और सिराज का कॉलेज है। तो आपको इन कॉलेजेस में जाना पड़ेगा और वहाँ पर आपको अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स भी साथ में ले जाने पड़ेंगे, उनकी फ़ोटो कॉपीज़ भी लेके जानी पड़ेगी। तो उस वैसे आपकी काउंसलिंग होगी और काउंसलिंग उन्नीस दिसंबर दो हज़ार बाईस को सुबह ग्यारह बजे जो है वो हो। इसी के साथ नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो यहाँ पे एनटीए ने जो है वो नीट परीक्षा का शेड्यूल जारी कर दिया है। तो यहाँ पे जो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी है उसने 2023-24 के लिए जो भी एग्जामिनेशन होने हैं उनका शेड्यूल जो है वो अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे जारी कर दिया है। तो इसमें जो नीट का एग्जाम है यहाँ पे जो है वो सात मई 2023 को करवाया जाएगा। तो इस शेड्यूल के अकॉर्डिंग जो भी नीट का एग्जाम है वो सात मई 2023 को यहाँ पे होगा। इसी के साथ नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो यहाँ पे यूजीसी ने जो है वो जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ हैं उनको एक नोटिफिकेशन जारी करा है। तो उस नोटिफिकेशन में यहाँ पे बताया गया है कि देश भर में जितने भी यूनिवर्सिटीज़ हैं वहाँ पे यूजी और पीजी के जो भी नेक्स्ट सेशन में एडमिशनें होंगी, यानी कि जो आपका सत्र होगा शैक्षणिक सत्र दो हज़ार तेईस, तो उसमें जो है वो जितनी भी क्लासेज हैं वो यहाँ पे एक अगस्त से शुरू हो जाएंगी। तो जितने भी यूनिवर्सिटीज़ हैं उनको जो है वो जुलाई के आखिरी हफ्ते तक यहाँ पे एडमिशन की प्रक्रिया पूरी करनी पड़ेगी। और इसके अलावा यहाँ पे बीए, बीकॉम और बीएससी की पढ़ाई जो है वो तेरह भारतीय भाषाओं में होगी। और जो भी आपका पीजी में दाखिले की प्रवेश की परीक्षा है उसकी तारीखें जो हैं वो अगले महीने यहाँ पे जो है वो यूजीसी अनाउंस कर। नेक्स्ट अभी एचपीयू के कुछ एक नोटिफिकेशंस की बात करें तो एलएम जो आपका एलएलएम के विद्यार्थी हैं वो चौबीस तक जो है वो यूनिवर्सिटी में जो हॉस्टल है उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये जो अप्लाई है वो ऑनलाइन माध्यम से होगा। तो आपको जो है वो एचपीयू की वेबसाइट पे जाके हॉस्टल वाला जो पेज है यहाँ पे आपको ये मिल जाएगा, HPU student sorry pre admission में मिल जाएगा ये लिंक। तो वहाँ पे जाके जो है वो आप लोग चौबीस दिसंबर तक हॉस्टल के लिए यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, जो भी यहाँ पे एल एल एम के जो स्टूडेंट्स हैं। और इनको जो अप्लाई होगा वो ऑनलाइन होगा और उनको अपने आईडी और पासवर्ड के थ्रू जो है वो लॉगिन करना पड़ेगा और उसके बाद जो है वो यहाँ पे हॉस्टल के लिए अप्लाई हो जाएगा। और जो भी हॉस्टल अलॉट होंगे वो यहाँ पे मेरिट आधार पे जो है वो अलॉट होंगे। इसी के साथ नेक्स्ट नोटिफिकेशन की बात करें तो PG diploma in clinical psychology के लिए जो है वो एचपीयू बीस दिसंबर को ऑनलाइन करवाएगा। और इस काउंसलिंग में जो जिन भी यहाँ पे स्टूडेंट्स ने अप्लाई करा है उनको अपने जो डॉक्यूमेंट है वो लेके जो है वो यहाँ पे बीस दिसंबर को एचपीयू कैंपस में जाना। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका यहाँ पे यूजी के जो भी स्पेशल चांसेस मिले हुए थे उन बैचेस के लिए है। तो दो हज़ार तेरह से लेकर दो हज़ार पंद्रह तक के जितने भी यूजी के बैच हैं उसके साथ ही दो हज़ार सोलह, सतारह और सतारह अठारह के जितने भी यूजी के बैच हैं जिनको स्पेशल चांस मिला हुआ है तो उसके उसमें यहाँ पे बीए, बीएससी, बीकॉम के जो भी यहाँ पे प्रथम और थर्ड फिफ्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं जिनके एग्ज़ाम अभी होने हैं, तो उन छात्रों को डिग्री पूरी करने के लिए जो भी प्रैक्टिकल परीक्षाएँ हैं वो यहाँ पे 19 दिसंबर से आयोजित की जाएंगी। तो यहाँ पे एचपी ने बोला है कि यूजी के छात्रों को जो, जो भी छात्रों ने यहाँ पे अप्लाई करा है उनको जो भी उनके संबंधित कॉलेज हैं वहाँ के प्रिंसिपल से संपर्क करना होगा और इसके बारे में जो है वो वहाँ से जानकारी ले लें। तो जो भी 2013 से लेकर 2015 के बैच हैं HPU UG के, इसी के साथ 16, 17 और 17, 18 के जो भी बैच है वहाँ पे जो फर्स्ट, थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं उनको डिग्री पूरी करने के लिए स्पेशल चांस मिला हुआ था, तो उनकी अभी प्रैक्टिकल परीक्षाएं भी होंगी। तो ये परीक्षाएं जो है वो 19 दिसंबर से आयोजित की नेक्स्ट अब हम लोग यहाँ पे बात कर लें HPU UG 1st Year के रिजल्ट के बारे में। तो आप लोगों को पता ही है कि खराब रिजल्ट आया हुआ था जिसमें जो है वो 80% छात्र यहाँ पे फेल हो गए थे। इसके बाद जो है वो एचपीयू ने एक जांच कमेटी गठित करी और जांच कमेटी ने जो है वो यहाँ पे पेपर्स की Rechecking करवाई। तो वो उस Rechecking में जो था उन्होंने रैंडमली यहाँ पे 5 से 50 पेपर उठाए थे, जहाँ पे जिन कॉलेजेस का रिजल्ट खराब था तो वहाँ पे उन्होंने जो है 3300 के करीब पेपर यहाँ पे चेक करे थे, जिसमें जो है वो 2000 पेपर ऐसे पाए गए थे जिसमें जो छात्र को कम मार्क्स से फेल हो रहे थे, यानी कि Rechecking में वहाँ पे फर्क था। तो उनकी थर्ड टाइम भी यहाँ पे Rechecking हुई है 2000 पेपर्स की, तो उसमें जो है वो 131 विद्यार्थी ही पास हो पाए हैं। और यहाँ पे ये भी जांचा गया कि जो भी मैक्सिमम विद्यार्थी थे वो ईवीएस और जो यहाँ पे जितने भी उनके लैंग्वेज सब्जेक्ट हैं उसमें फेल हुए हैं। तो यहाँ पे जो भी जांच कमेटी है उसने सिफारिश करी है कि जो भी ईवीएस में फेल स्टूडेंट हैं उनको 5% ग्रेस मार्क्स दे दिए जाएँ और जो बाकी लैंग्वेज सब्जेक्ट्स में जो दूसरे सब्जेक्ट्स में फेल हैं वहाँ पे अभी कोई भी यहाँ पे सिफारिश नहीं हुई है जांच कमेटी की तरफ से। तो वहाँ पे जिन दूसरे सब्जेक्ट में अगर कोई छात्र फेल हुआ तो क्या उनको ग्रेस मिलेगा, नहीं मिलेगा, क्या किया जाएगा, तो इस पे फैसला जो होगा वो वाइस चांसलर यहाँ पे जो है वो उनके साथ मीटिंग होगी और वाइस चांसलर ही यहाँ पे जो है वो बताएंगे कि उन छात्रों के साथ क्या होगा। तो उनकी मीटिंग के बाद ही कोई निर्णय यहाँ पे आएगा। तो जांच कमेटी जो है अभी 2-3 दिन में अपनी रिपोर्ट सौंप देगी और इस प्रोसेस को होने में अभी कम से कम एक वीक लग जाएगा। तो एक वीक के बाद आप लोगों को पता चल जाएगा कि ई बी, ई बी, ई जो आपका ई वी एस है वहाँ पे तो सिफारिश करी है जांच कमेटी ने कि उनको 5% ग्रेस मार्क्स दे दिए जाएं। अब आखिरी मोहर यहाँ पे वाइस चांसलर की अनुमति के बाद ही लग पाएगी। और बाकी जिनके जो विद्यार्थी यहाँ पे 131 विद्यार्थी पास हुए हैं उनका रिजल्ट भी यहाँ पे जो है वो विद इन 1 वीक में अपडेट हो जाएगा। तो उसके बाद जो भी आगे कोई निर्णय आएगा वो यहाँ पे वाइस चांसलर की मीटिंग के बाद ही आएगा। बाकी जो आपका यहाँ पे ईआरपी सिस्टम था उसको भी क्लीन चिट मिल गई है। और इसके बाद जो है वो कुछ एक स्टूडेंट जो है, जो है वो रिवैल्यूएशन भी जिन्होंने फिल करी है, तो यहाँ पे रिवैल्यूएशन का रिजल्ट जो है वो एचपी ने बोला है कि 31 जनवरी तक घोषित किया दिया जाएगा। तो मैंने आपको पहले बताया था कि एच-, जो आपका रिवैल्यूएशन का रिजल्ट है वो किसी स्पेसिफिक डेट को नहीं आता है। तो जिन्होंने पहले रिवैल्यूएशन भरी होगी उनका रिजल्ट पहले आ जाएगा, जिन्होंने बाद में फिल करी होगी उनका रिजल्ट यहाँ पे बाद में आएगा। तो ये जो ओवरऑल सभी रिजल्ट रिवैल्यूएशन जिन्होंने भी फिल करी है तो लास्ट रिजल्ट यहाँ तक जो है वो 31 जनवरी तक आ जाएगा। बाकी जिन्होंने पहले रिवैल्यूएशन के फॉर्म फिल कर दिए हैं उनका रिजल्ट यहाँ पे जनवरी फर्स्ट वीक तक आने जो है वो स्टार्ट हो जाएंगे। बाकी कुछ एक छात्रों को लगता है कि वो पास हैं तो वो जल्दी से यहाँ पे रिवैल्यूएशन फिल कर लें। मेरी उनको ये एडवाइस रहेगी कि वो यहाँ पे रिवैल्यूएशन फॉर्म फिल कर लें कि बिकॉज वो यहाँ पे पास हो सकते हैं। बाकी इसके रिगार्डिंग कोई और भी ऑफिशियल अपडेट आएगा तो मैं आपको बाय वीडियो इन्फॉर्म कर दूंगा। अब लास्ट में अगर हम लोग यहाँ पे Himachal Pradesh staff selection commission के अपडेट्स की बात करें तो यहाँ पे अभी एक ही अपडेट आया है। तो जो भी यहाँ पे आपका पोस्ट कोड था nine double seven market supervisor, तो उसका फाइनल रिजल्ट यहाँ पे हिमाचल प्रदेश कर्मचारी आयोग ने जो है वो जारी कर दिया है। तो आप लोग जो हो Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur की वेबसाइट पे जाके ये रिजल्ट चेक कर सकते हो। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के कुछ एक अपडेट। अगर आपको यहाँ पे फिर भी कोई डाउट है, कोई भी प्रॉब्लम आती है, आपकी कोई भी क्वेरी है, तो आप लोग मेरे telegram group को ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक जो है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो जैसे आप मेरे telegram group को ज्वाइन करोगे उसके बाद जो है वो आप लोगों ने मुझे एक वहाँ पर एक पर्सनली मैसेज कर देना है, जो भी आपका डाउट होगा, जो भी आपकी क्वेरी होगी उसके रिगार्डिंग, जहाँ पे मैं उसको दूर करने की पूरी कोशिश जो है वो करूँगा। तो दोस्तों ये तुम्हारे आज के कुछ एक अपडेट। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें तथा ऐसे अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।